हाई फ्रेंट्स वेलकम बैक टू मैं चैनल आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी 34 चेस्ट प्रिंसेस का फ्रंट ओपन ब्लाउस की कटिंग एन स्टीचिंग इसका बेक पार्ट मैंने आपके साथ शेयर किया है अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो लिंक में डिस्क् यह इसका बेक डिजाइन है और देखिए यहां पर अस्तर वाले फैप्रिक को डबल फूल्ड करके रखेंगे यहां पर मैंने बंद वाली साइड अपनी तरफ रखी है और खुली वाली साइड केमरे की तरफ रखी है सबसे पहले हम नीचे की तरफ एक लाइन डू कर अब हम हाफ इंच ऐस्टर लेते हैं अब प्रिंसीर कट मेंकर करेंगे इस तरीको से जैसे मैंने बताए मियुंसे हम फ्रंट बनाएंगे तो हुक मार्ज़िन के लिए हो फिलाइन डुलेंगे इस तरीके से आगे कि जा लाई डूब करने के बाद हम लेंगे लेंट तो त्यार जोमें रखनी है वह रखने हैं यहां पे 113 एंच इंचमाला यड़ करके सर्साइच पर निशान लगाएंगे आपको जितने भी लैंट रखनी है उच्व कास लाउ Mohammed Yes लगाईएगा और निशान लगाने के बाद देखें हम इस तरीके से लाइन ड्रो कर लेंगे और डीप नेक के अकोडिंग हम यहाँ पर शोल्डर लेंगे पांच इंच मतलब 5 इंच शोल्डर लेंगे और आर्मोल्स में यहाँ पर रख रही हूं साड़े 5 इंच क्योंकि मेरी आर मॉलस की गोलाई है वो 15 इंच है अगर आतक आर्मोल्स की गोलाई 15 एंच चस्पर्टी थ Gardens लेंगे नीचे की साइड लेंगे हम कमर की 28 मतलब की 28 इंच उसका 4 पार्ट लेंगे हम 7 इंच तो 7 इंच पर मार्किंग करेंगे एक इंच हम तक्स के लिए एड़ करेंगे और 1.5 इंच मार्जिन एड़ करेंगे और इस तरीके से एक लाइन रो कर लेंगे नीचे की तरफ तक्स के लिए मैंने इसलिए एड़ किया और इसी के साथ हम बेक पीकर आर्मोल की होगत करनी है अब देखिए हम डाउन करेंगे, हार्फ इंच पे टाउन करते हैं, नेग की तरफ हाफ इंच पे तो फाथ इंच पे शोहर्ड डाउं करके नेग ले ले लेंगे हम यहां पे सब धुआ और neck length लोंगी में यहाँ पर 6 inch और नीचे से neck width लोंगी में यहाँ पर 2.5 inch और इस तरह के से line draw करकर box बना लेंगे यहाँ पर round shape देनेंगे neck का इस तरह के से अब देखिए यहाँ पर प्रिंसर ट्रट के लिए हम marking बढ़ा कर लेंगे उपर से लेंगे हम 1 इंच बढ़ाकर और नीचे से लेंगे 1.5 इंच बढ़ाकर और इस तरीके से एक लाइन ड्रो कर लेंगे अब यहाँ पर हमारी मार्किंग कम्पलीट हो चुकी है तो इसे कट कर लेंगे कटिंग के टाइम आपको बेक वाला आर्मोल्स कट करना है किरेंगे चाइन वह में मार्किंग करेंगे का के जोईंड करते हुए था मदलब यहां तकस पनोड लेंगे यहां पर साड़सिंग निशान लगाएंगे और ने चाण Tut ुए है वहां पर हम लेंगे 4 संदर में फोना चारी इंच मतलब 3,5 इंच हमने नीचे लिये आता उससें 5 इंच बढ़ाकर ऊपर की साइध लेंगे हम 4 इंच और इस तरीके से निशान लगाकर एक exercises रो कर लेंगे अभी स लाइन को देखें सें आज मोल शेलियों के तो से अब हम टक्स की छोड़ाई लेंगे तो अब और 9 इंच बार सरी हुए यहां पर दो इंच और इस तरीके से लाइन रों कर लग हपके हात्तों से हमें अ सब्सक्रणूंत कर सकता है एक टिर्षा कांच करणॉब सब्सक्णू विन बच्छ नों के बचना करें kok अब हम बच्छों सब्सक्राइब कर देए यह रखों extraordinary अब नीचे की तरफ हम एक लाइन ड्रो कर लेंगे क्योंकि नीचे की तरफ कपड़ा बराबर नहीं है इसलिए लाइन ड्रो करने के बाद हम लेंगे स्लिवस लेंज तो स्लिवस मुझे यहाँ पर तयार रखनी है चार इंच उसमें एक इंच मारजिन ड्रो करके पांच इंच पर निशान लगाएंगे आगे भी पांच इंच पर निशान लगाएंगे और धाई इंच हरो कुछ कर देंगे और यह से लाइन रोख लेंगे देखिएंगे हम बातलों कहा करते हैं अब गजोंडेंगे तो यहाँ पर मेरा आर्मोल्स आ रहा है 7.5 इंच, तो 7.5 इंच मार्जिन के लिए ऐड़ करेंगे और यहाँ पर देखे इस तरी के से लाइन डुरो करके स्ल्यूस का हलके आतों से हम शेप दे देंगे नीचे लेंगे हम Slews Pitting Slews Pitting है मेरी यहाँ पर 13 इंच 13 का अधा लेंगे हम यहाँ पर 6,5 इंच 6,5 इंच पर मार्किंग करेंगे और 1,5 इंच मार्जिन के लिए ऐड कर लेंगे अब इस निशान को देखिए इस निशान से इस तरीके से मिला लेंगे यहाँ पर हमारी Slews की मार्किंग कम्पलीट हो चुकी है तो कट कर लेंगे कट करने के बाद देखिए इसे ओपन करेंगे और एक साइड से हम गहराई देंगे फ्रंट साइड में फ्रंट साइड के लिए गहराई वाली साइड देखिए हम दोनों साइड क्रोस निशान लगा लेंगे इस तरीके से सभी पार्ट को अब हम मैन फैब्रिक पे कट करेंगे तो यहाँ पर मैंने मैन फैब्रिक ले लिया है स्लीवस में यहाँ पर हमारा वर्क आएगा तो देखें हम दोनों वर्क को बराबर करते हुए रखेंगे और इसके उपर स्लीवस को रखेंगे इस तरीके से नीचे से हम निशान लगा लेंगे हाफ इंच का मार्जिन के लिए वर्क के नीचे हम हाफ इंच का निशान लगा लेंगे इस तरीके से मार्जिन के लिए स्लिव को रखेंगे से बराबर करते उए वह और निया है हम स्टिचिंग करेंगे यह पर उपर उस्के उपर अस्तर करने के लिए लगा लेंगे हम पूरे पार्ट में लगाते टाइम आपको ध्यान देना है कोई भी सल या क्रीस नहीं आनी चाहिए हमारे में प्रेब्रिक और अस्तर वाले फैप्रिक के बीच में अच्छे से फिनिशिंग देते हुए हमें सिलाई लगा लेनी हैं सिलाई लगा कर लेंगे यहां पर तो देखिए मैंने इसका भी मैन फैब्रिक लिया है इसे भी हम उल्टा रख देंगे और इसके उपर प्रिंसेस कट वाला पार्ट ऐसे रखेंगे और ध्यान देखिए यहां पर हमारा जो क्रो से वह उपर की साइड आना चाहिए इस तरीके से सिलाई लगाने के बाद देखिए मैंने साइड से इस्टा फैब्रिक कट कर लिया है कट करने के बाद देखिए फ्रंट पार्ट लेंगे और दोनों को नीचे से बराबर करते हुए पकड़ेंगे इस तरीके से और हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए हलके आतों से देखिए हम दोन थåंट कर लिया है अब हम इसका अर्मोल्स कट करेंगे तो देखिए इसे बराबर करते हूए इस तरीके से रक लेएंगे हम और फ्रेट पाट का अर्मोल्स हम यहाँ पर कट कर लेंगे हाफ इंच इतना हमें यहाँ पर आर्मोल्स कट कर लेना है इसका इस तरीके से कट करने के बाद जो भी सिलाई आपकी खुल गई है यहाँ पर सिलाई लगा कर इसे कवर कर ले फिर से दोनों साइड तो हम सेंटर से कट करेंगे वनाने वाले हैं इस लिए आप चाओ तो कटिंग येиком पर क्टन के टायम भी से मतलम कृटे माली सायर से कट अब देखिए इसे कट करने के बाद के बाद कि इसे हम फ्रंट ओपन बनाने वाले हैं इसलिए आप चाहो तो कटिंगे टाइम भी इसे मतलब कट वाली साइड से कट कर सकते हो अब देखिए इसे कट करने के बाद जो सिलाई हमारी खुल गई है यहाँ पर उसे हम सिलाई लगा लेंगे दोनों साइड दोनों साइड लगा के बाद तो कहिंगे रहा हैं इसे हम आई की लगाएंगे एक लिए इसके साथ मैन प्त्राइबरिक को अटएच करेंगे तो देखिए यहाँ पर मैन फैबरीक लिया है इसके ऊपर हम अस्तर पाउनी प्ति रखकर दोनों को अटपैच कर लेंगे अटाइच करने के बाद जितना हमने हुकाई की पट्टी के लिए छोड़ा है उतना छोड़ते हुए हम सिलाई लगा लेंगे फिर पट्टी को देखिए इस तरीके से फोल्ड करके हम सिलाई लगाएंगे एक पेर का मार्जिन लेते हुए एक और सिलाई लगाएंगे और नीचे और उपर से दोनों साइड से इसरा पट्टी को हम कट कर लेंगे अब दूसरी साइड हम हूप की पट्टी लगाएंगे तो देखिए यहाँ पर मैंने दूसरा बाला पाट लिया है इस पे हम हूप वाली पट्टी लगाएंगे तो हूप वाली पट्टी हम यहाँ पर अस्तर की लगाएंगे तो देखिए मैं अस्तर का फैब्रिक लिया है इसे हम इस तरीके से डबल फोल्ड करते हुए पकड़ेंगे और हाफ इंच का माजिन लेते हुए सिलाई लगा लेंगे सिलाई लगाने के बाद नीचे से एस्ट्रा पट्टी को कट कर लेंगे पट्टी को इस तरीके से पलटते हुए पट्टी के उपर से लाई लगाएंगे फिर पट्टी को देखिए इस तरीके से हम अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और फिर से लाई लगाएंगे इस तरीके से दोनों पत्टी ready करने के बाद देखिए हम दोनों पत्टी को measure कर लेंगे उपर से अच्छे से cut करते हुए देखिए हम दोनों पत्टी को measure कर लेंगे यहाँ पर हमारा जो भी छोटा बड़ा part हो रहा है नाइचे की तरफ उसे cut करके बराबर कर लेना है इस तरीके से बराबर करने के बाद देखिए friends एक बार फिर से चेक कर लेंगे हम यहाँ पर हमारा पाट है जो बराबर हो चुका है अब देखिए हम कमर पट्टी लगाएंगे तो कमर पट्टी के लिए देखिए मैंने यहाँ पर 1.5 इंच की पट्टी ली है और इस तरीके से fold करते हुए इस लाई लगाएंगे इस तरीके से सिलाई लगाने के बाद देखिए उपर की तरफ हम गला भी ready कर लेंगे तो गले के लिए हम यहाँ पर उरे पट्टी कट करेंगे जिस पट्टी में खिछाओ आता है वो पट्टी कट करेंगे देखिए यहां पर हमें सवा एक इन जितनी उरेप पट्टी कट कर लेनी है कट करने के बाद देखिए इसे हम इसके उपर इस तरीके से रखेंगे और एक पैर का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगाएंगे आपको यहां पर पट्टी और नेक को बिल्कुल नहीं खीचना है सिलाई लगाने के बाद देखिए पूरे नेक में हम कट लगा लेंगे कट लगाने के बाद पट्टी को इस तरीके से फोल्ड करते वे सिलाई लगाएंगे और अंदर से एस्ट्रा पट्टी को हमें यहां पर कट कर लेंगे कट करने के बार देखे इस पट्टी को हम अंदर की तरफ इस तरीके से फोल्ड करेंगे और उपर की तरफ फिनिशिंग की स्लाई लगा लेंगे कि कि यहां एक देखिए पट्टी जो हमारी है वो लगकर रेड़ी हो चुकी है से मिसी तरीके से हम दूसरी साइड भी कमर पट्टी और गजलै की पट्टी दोनों लगा लें गे जैसी यहां पर मैंने दोनों साइड रेड़ी कर ली है तो अब हम शोल्डर जोइंट करेंगे तो शोल्डर के लिए यहां पर देखिए मैंने बेक पाट लिया है इसे हम इसके उपर इस तरीके से रखेंगे और हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाय लगाएंगे यहां पर हम शोल्डर की तो देखिए दोनों को नेक की दरफ से हमें बराबर करते और हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाय लगा लेना है आगे से अच्छे से पक्का कर लेना है हमें और सेम इसी तरीके से दूसरा वाला शोल्डर भी हम यहां पर जोइंट कर लेंगे दोनों सोल्डर जोइंट करने के बाद यहां पर देखिए हम इस्तरा फैब्रिक बाहर निकालेंगे तो बेक वाले पार्ट को देखिए हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे और सेंटर में मार्किंग कर लेंगे मार्किंग करने के बार देखिए इसे हम इस तरीके से रखेंगे और इसके उपर हम फ्रंट वाला पार्ट रखेंगे इस तरीके से हुक वाली पट्टी को हमें सेंटर से बराबर करते हुए पकड़ना है इस तरीके से और साइड से चेक करना है जो भी extra fabric है आपका उसे आपको cut कर लेना है और इसी तरीके से हमें armholes की तरफ भी check करना है और जो भी extra fabric बहार निकलता है उसे cut करके बराबर कर लेना है सेम इसी तरीके से दूसरी side भी हमें check कर लेना है और दोनों side हमें बराबर कर लेना है cut करके बराबर करने के बार देखिए यहाँ पर हम sleeves ready करेंगे इसकी तो यहाँ पर देखिए मैंने sleeves का man fabric लिया है इसे हम इस तरीके से रखेंगे सीथा इसके उपर हम sleeves वाला अस्तर रखेंगे क्रोस वाला निशान जो हमने cutting की time लगाया था वो हमारा अंदर की तरफ आना चाहिए और इस तरीके से देखिए वर्क को एकदम बराबर करते हुए हमें हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा लेनी है यहाँ पर सिलाई लगाने के बाद देखिए अब उपर से हम मैन फैबरिक और अस्तर को जाइंट करने के लिए चारो तरफ सिलाई लगा लेंगे सिलाई लगाने के बाद देखिए जो भी हमारा साइड से इस्टरा फैबरिक है उसे हमें कट कर लेना है कट करने के बाद देखिए इसके साथ हमारे piping आये थी तो वो piping attach करेंगे ये red color की piping आये थी हमारे इसके साथ तो देखिए इसे हम इसके उपर इस तरीके से रखेंगे और एकदम kone की सिलाई हम लगाएंगे यहाँ पर piping को attach करने के लिए इस तरीके से देखिए मैंने piping attach कर ली है और उपर से देखिए उपर से भी हम इस तरीके से इसे fold करते होए finishing दे देंगे यह देखिए यहाँ पर हमारी जो slaves है वो ready हो चुकी है तो slaves को इस तरीके से double fold करके पकड़ेंगे हम और उपर की side चेक कर लेंगे जो भी आपका छोटा बड़ा पार्ट हो रहा है इसे हम cut करके बराबर कर लेंगे और center में छोटा सा cut लगा लेंगे center marking करने के लिए इस तरीके से अब देखिए हम blouse के साथ attach करेंगे ये जो cross वाला पार्ट है वह हमारा front side आना चाहिए यह देखे मैंने ब्लाउस को इस तरीकी से रख लिया है शोल्डर हम पहले कट करके बराबर कर लेंगे जो भी छोटा बड़ा शोल्डर हो रहा है यहाँ पर आपको कट कर लेना है कट करने के बाद देखे फ्रंट साइड हमारा क्रोस वाला निशान आना चाहिए और जो हमने कट निशान लगाया था छोटा सा वो हमारी शोल्डर की सिलाई पर आना चाहिए इस तरीके से रखते हुए देखे हम हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए पूरी स्लिवस को अटैच कर लेंगे स्लिवस को अटैच करने की बाद देखिए फ्रंट हम फ्रंट और बेक पार्ट को कमर की तरफ से पराबर करते हुए पकड़ेंगे इस तरीके से और हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए दोनों को अटैच कर लेंगे यह देखिए फ्रंट्स यहां पे मेरी स्लिवस जो है फिनिशिंग के साथ अटैच हो चुकी है से इसी तरीके से दुसरी वाली स्लिवस भी अटैच कर लेंगे और दूसरी और मैंने दोनों साइट सिलाई लगा के और स्लिवस अटैच करके रेडी कर लिया है अब हम fitting के निशान लगाएंगे तो fitting के निशान के लिए कमर जो हमारी है वो है 28 इंच उसका 4 पाट लेंगे हम 7 इंच और 7 इंच पे निशान लगाएंगे चेस्ट है हमारी 34, 34 का हम 4 पाट लेंगे 8 इंच इस साइड हमें आय की पट्टी को छोड़ते हुए मार्किंग करनी है सारी और देखिए fitting की इसलिए उसकी fitting लेंगे हम यहाँ पे 6 इंच पे इस तरीके से टेप को रखेंगे और 6 इंच पे निशान लगा लेंगे अब तीनों निशान को हम देखिए इस तरीके से मिला लेंगे लाइन ड्रो करते हुए यह जो लाइन है हमारी straight आने चाहिए तो क्या fitting हमारी एकदम perfect आएगी इसी तरीके से देखिए हम दूसरी साइड में निशान लगा लेंगे कमर का निशान लगाएंगे हम 7 इंच पे यहाँ पे हमें hook की पट्टी को मिलाते हुए निशान लगाना है और इस तरीके से एक line डो कर लेंगे अब दोनों साइड हमने जो निशान लगाया है वहाँ पे हम सिलाई लगा लेंगे fitting के लिए कमर की तरफ से पराबर करते हुए पकड़ेंगे और इस तरीके से सिलाई लगा लेंगे एक पेर का मार्जिन लेते हुए एक और सिलाइ लगाएंगे और साइट से ठोकी एश्ट्रा फैब्री के उसे कट कर लेंगे और सेम इसी तरीकी से दूसरी साइट भी हम सिलाइ लगा लेंगे इंके लिए यहां पर हमने दोनों साइड फिटिंग कर ली है तो फ्रेंट्स देखिए यहां पर हमारा जो ब्लाउज है वो बनकर कंप्लेट हो चुका है फ्रेंट्स आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा है मुझे कमेंट में जरूर बताना वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में तक तक के लिए बाई बाई एंड टेक केर और आपको कुछ भी पूछना हो तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हो मैं रिपलाई जरूर करूंगी और थैंक्स पर वाचिंग